नमस्कार। भारत के पूर्वी हिस्से के लोग चीनियों की तरह दिखते हैं तो दक्षिण में लोग अफ्रीकी लगते हैं, वहीं पश्चिम में लोग अरबी लगते हैं और उत्तर भारतीय गोरे होते हैं। ये नस्लीय बोल सैम पित्रोदा के हैं। Indian Overseas Congress के अध्यक्ष सैम पित्रोदा की इस रंगभेदी टिप्पणी ने एक और सियासी घमासान को जन्म दे दिया है। भारतीय जनता पार्टी ने सैम पित्रोदा की इस टिप्पणी को नस्लवादी और विभाजनकारी बताया है। सैम पित्रोदा, जिन्हें भाजपा rahulgandhi का गुरु कहती है, जब उन्होंने यह टिप्पणी की तो वह भारत की विविधता के बारे में बात कर रहे थे। उन्होंने अंग्रेजी अखबार स्टेट्समैन के साथ साक्षात्कार में कहा कि एक दृश्य राम मंदिर, भगवान, इतिहास, विरासत, हनुमान, बजरंग दल और सभी प्रकार के मुद्दों पर केंद्रित है। एक और समूह है जो कहता है कि हमारे संस्थापक पिता ने हिंदू राष्ट्र के लिए नहीं बल्कि एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र के लिए ब्रिटिश राज से लड़ाई लड़ी थी। हम दुनिया में लोकतंत्र का चमकता उदाहरण हैं। सैम पित्रोदा ने आगे कहा कि भारत में अलग-अलग शक्ल सूरत वाले लोग मिलजुल कर रहते हैं। उन्होंने कहा कि हम 70-75 साल से बहुत खुशहाल माहौल में रह रहे हैं, जहां लोग यहाँ वहाँ के कुछ झगड़ों को छोड़कर एक साथ रह सकते हैं। हम भारत जैसे विविधता वाले देश को एक साथ रख सकते हैं, जहां पूर्व के लोग चीनियों की तरह दिखते हैं, पश्चिम में लोग अरब जैसे दिखते हैं, उत्तर में लोग शायद श्वेत जैसे दिखते हैं और दक्षिण में लोग अफ्रीकी जैसे दिखते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दरअसल भारत की विविधता की बात करते करते सैम पित्रोदा ने भारत के अस्तित्व को ही नकार दिया। सैम पित्रोदा की ये टिप्पणी उनकी उपनिवेशवादी मानसिकता की ओर ही इशारा करती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना के वारंगल में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए सैम पित्रोदा के बयान पर congress और rahulgandhi को जमकर घेरा और कहा कि क्या मेरे देश में चमड़ी का रंग देखकर लोगों की योग्यता तय होगी? चमड़ी के रंग का खेल खेलने का हक शहजादे को किसने दिया है? संविधान सर पर लेकर नाचने वाले लोग मेरे देश का अपमान कर रहे हैं। वहीं असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने एक्स पर लिखा कि सैम भाई, मैं नॉर्थ ईस्ट से हूँ और भारतीय जैसा दिखता हूँ। हम एक विविधतापूर्ण देश हैं। हम अलग दिख सकते हैं, लेकिन हम सभी एक हैं। कृपया हमारे देश के बारे में कुछ सीखें।
भाजपा नेता डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि सैम पित्रोदा ने भारत, भारतीय संस्कृति, भारत की पहचान और यहाँ के लोगों की पहचान पर आपत्तिजनक बयान दिया है। ऐसा लगता है कि यह विषय केवल चुनाव या राजनीति तक ही सीमित नहीं है, बल्कि भारत के अस्तित्व से जुड़ा है, क्योंकि अब भारत के अस्तित्व पर सीधा सवाल उठाया जा रहा है। अभिनेत्री से नेता बनी और भाजपा उम्मीदवार कंगना रनौत ने सैम पित्रोदा पर भारतीयों पर नस्लवादी और विभाजनकारी कटाक्ष करने का आरोप लगाया। इस चुनावी वेला में चुनावी नुकसान को भांपते हुए कांग्रेस ने पित्रोदा के बयान से किनारा करने में देर नहीं लगाई। कांग्रेस नेता jairamramesh ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा, भारत की विविधता को चित्रित करने के लिए सैम पित्रोदा द्वारा पॉडकास्ट में तैयार की गई उपमाएं सबसे दुर्भाग्यपूर्ण और अस्वीकार्य हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इन उपमाओं से खुद को पूरी तरह से अलग करती है। मालूम हो कि सैम पित्रोदा का विवादित बयानों से नज़दीकी रिश्ता है। विरासत टैक्स, सिख विरोधी दंगों, मिडिल क्लास को स्वार्थी न बनकर और ज़्यादा टैक्स देने के लिए कमर कस लेना चाहिए, बालाकोट एयर स्ट्राइक और मंदिर बनाने से आपको रोज़गार नहीं मिलेगा जैसे बयान कांग्रेस पार्टी की किरकिरी कराते रहे हैं। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।